हे गाईज बहुत सब तो कैसे हैं आप सब लोग welcome back to your own channel study more with दीपाग यादा welcome to the daily Hindu news and editorial analysis of 8th of July 2022 तो गाईज आज है 8 July 2020 और है Wednesday देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper the Hindu complete newspaper को analyze करेंगे from the viewpoint of UPSCA and other various competitive exams और गाईज उन सब चीजों से पहले अगर आपको इन सारी चीजों से related PDF चाहिए और जो हमारा newspaper जिससे हम चीज़े cover करेंगे ये वाला newspaper चाहिए साथ इस साथ आपको जो हम editorial discuss करेंगे उसका background analysis जो होता है उसको PDF के रूप में चाहिए और सारी जित्ते भी हमारे आप समझ लो इन सारी चीजों से related अगर PDF से ही है तो आपको क्या करना है डाउलोड करना है telegram डाउलोड करने के बाद search box में टाइप करना है study movie दीपक ब्राकेट में UPSC लिखा है आप देख सकते हैं क्लिक करोगे तो नीचे जॉइन को option आ रहा होगा नीचे जॉइन कर लेना है यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर आपको daily basis पर notes मिलता है साथी साथ background analysis मिलता है जितना हमारा जो newspaper होता है newspaper की pdf मिल जाती है आपको ठीक है तो guys newspaper की आपको pdf भी यहाँ पर देख सकते होगे जो newspaper है यह पूरा का pdf form में आपको इपास चला गया है आप यहाँ पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं सारी चीज़े जो हैं आपको दे दी गई हैं जैसे कि आप देख सकते हो ICMR के बारे में जितना भी background analysis होता है कुछ हम लोगों ने अंग्रेगा के बारे में पढ़ा तो यहाँ पर मिल गई है तो guys ready made notes मिलते हैं आपको तो जाओ join करो और उसको सबका फायदा उठा और सबसे बड़ी बात guys यह सारी चीज है एकदम free of cost जी हाँ बिलकुल free of cost है तो आप जाकर join कर सक क्राइब ठोक देना तो चलते हैं आगे और देखते हैं क्या है हमारी important articles उनको discussion करेंगे और साथी साथ उनका background analysis देखेंगे तो सबसे पहला हमारा article है जैसा कि हमने कल भी इसके बारे में discuss किया था army pulls back 1.5 km from clash side up जो galvan valley है वहां से जो यह हमारी PLA है जो चाइना की आर्मी है people liberation army तो यह क्या हो गए पीछे जा रही है पीछे हट रही है और 1.5 km तक यह पीछे तक हट गई है ठीक है पीछे जा रही है तो चलो बहुत अच्छी बात है इसके बारे में हमने कल भी discuss किया था ठीक है PLA के बारे में people liberation army जो की पीछे जा रही है इतना इतना ही पीछे चली गई 1.5 km और इस चीज़ के बारे में हमने कल भी discuss किया था आप गाईज यहां पर issue क्या चल रहा है issue email यह चल ला है इंडिया चाइना इंडिया चाइ ठीक है हर जगे इंडिया चाइना के बारे में बात हो रही है ठीक है कुछ हट के आर्टिकल नहीं आ रहा है काफी टाइम से जैसे कि जून बर देखो कि आप पूरे जून हमने इंडिया चाइना के बारे में डिसकस किया है और relation तो उसके past relation इतनी बार डिसकस किया है बहुत बार डिस्कस किया हूँ सबके नोट्स जो है वो टेलिग्राम पर डले वह हैं क्योंकि उसको हमने डिस्कुशन काफी बार किया है तो काफी बार वही जो नोट्स आ फॉरवर्ड कर रखे हैं आप देखोगे तो कई बार फॉरवर्ड हुए होंगे जो जितने भी हमारे इस्प्यूट्स बगर रहा है एकदम बेसिक से लेके हाई लेवल तक पूरा का जैसे मतलब आप समझोगे एकदम पास से एकदम स्टार्टिंग से लेके 2020 तक सारे डिस्कस कर रहे हैं सब के जो हमारे पीडिएफ की फॉर्म में नोट्स पढ़े हैं टेलिग्राम पर जाकि सिलेबस है वो रिडियूस कर दिया है 30% तक ठीक है 30% तक रिडियूस कर दिया है CBSC ने तो आपको अब जो है सिलेबस वो भी कम हो चुका है तो मेरे को ज़ादा इतना मालूम नहीं है मेरे को थोड़़बाद economics का मालूम है क्योंकि मेरा background ही economics है तो economics में शायद money और banking यह सार golden bird wing है यह इंडियाज की largest butterfly है ठीक है golden bird wing नाम याद कर लो पैन उठाओ और copy में note down करो golden bird wing is इंडियाज largest butterfly और golden bird wing का नाम क्या है troids acus यहाँ पर इसका name है ठीक है यह species का name है और आप यहाँ पर इसको note down कर लेना क्योंकि यह इंडियाज की largest butterfly है directly अगर question भी आएका तो आख बंद करके आप solve out कर दोगे ठीक है तो चलते हैं आगे और देखते हैं हमाली क्या है important तो चलते हैं हम लोग सब सब पहले editorial पे editorial प इसका analysis होगा कि analysis क्या nature निकल के आएगा वही चीज़ तो लिखोगे तो वह सारी चीज़ में आपको यहाँ पर बताऊंगा तो सबसे पहले हम लोग दिखते हैं जो editorial है page number six editorial होता है हमारे UPSC के point of view से important UPSC के mains as well as prelims के point of view से important होता है और बाकी जो हमारे newspaper बाकी जो newspaper होता है prelims के point of view से तो prelims और mains दोनों के लिए हम जो है newspaper पूरी तरह से cover करते हैं इसलिए हम complete newspaper को analyze करते हैं तो guys यहाँ पर आपको complete newspaper analyze मिलता है साथी साथ एक एक information detail में जिसका यहाँ पर background analysis भी दिया जाता है और सबके notes भी दिये जाते हैं आपको दा हिंदू भी मिलता है तो सब कु tutorial देखो कि इसमें जो यह वाला article है यह हमारा India-China के relation के बारे में है इसके बारे में है इसमें जो article है इसमें थोड़ी बहुत यह बात तेorie है कि जो हमारा चाईना है चायना ने थोड़े बहुत अपना क्या करा है nuclear arsenal को expand करा है जो कि इंडिया के लिए जहाँ पर चिंटा व उसके बारे में है जो हमने काफी बार cover कर लिया है repeatedly यही article आ रहा है क्योंकि issue चल रहा है काफी जादे उसके बाद police terror जिसको हम तीन दिन से discuss कर रहे हैं ठीक है तीन दिन से क्या अब जब से यहाँ पर यह article आई रहा है तब से हम daily basis पर discuss कर रहा है और इसके यहाँ पर regarding धेर सारे pdf notes पढ़े हैं धेर सारे telegram पर की police reforms आएं police reforms में क्या करना चाहिए उसके बाद violence उसको कैसे reduce करना चाहिए धेर सारे notes पढ़े हैं यह article किसलिए basically article यह इस चीज़ के उपर है जो अभी father and son की death हुई है तूतू कुडी में ठीक है तमिलनाडू में आप जो daily newspaper पर देखता हैं उनके काफी सारे अच्छे-च्छे messages आते हैं कहते हैं कि काफी साथे चीज़ें जो है वो related हैं तो हम लोग newspaper पर पढ़ना बहुत अदा असान हो गया तो guys Kanye West एक person है जिनके ओपर पूरा-पूरा article है उनके बारे में डिस्कस करेंगे ठीक है और उसके बाद जो next हमारा जो अब देखें next जो हमारा editorial है इसका नाम है उपेड इसमें जो आर्टिकल देखेंगे यह वाला फिर और बहुत इंडिया की situation भी देखे गए कि इंडिया को क्या करना चाहिए कि चाइना है यार सबी से dispute चलना है इसके नेक्स्ट जो आर्टिकल है हमारा इथोपिया bloody wayham के बारे में अब यहाँ पर इथोपिया में जो protest चलना है और यहाँ पर एक जो हमारी famous personality नेखने से वाल आर्टीकल है फैले पेच पीच पेच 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 चलते हैं और यहां पर और मैप के तुरुए हाँपरे जानने के बारे से वह केमें परेशी सॉन्या थेटर आनों क्यों यहां पर इप और सब को पता ही होगा जैराज और डेनेक्स यहां पर यहें फादर और सन नहीं को यहां पर क्या करा गया मैं आपको फिर आज बेसिक से बता देता हूं यह जाना नेन्सरों फ़ून स्वाधर और क्या गरा थोड़ी बहुत देडी तक खोली जो पुलिस का study में आने के बाद इतना torture करा गया कि इन दोनों की death हो गई अब ये शर्मनाक वाली बात है कि torture से इतना torture करा है कि death हो गई और तो ये काफी जादे जो situation है ये father and son की जो problem है काफी जादे trend हुई twitter पे trend करती रही काफी जादे ये जो है इसके बारे में आया है कि police के खिलाफ यहाँ पर धोड़ kitchen सारे notes PDF के आपको पढ़े हैं टीले ग्राम पर और सब बिल्कुल free है आप जोइन करके हहाँ पर सारे notes जो है वो ले सकते हैं तो उसी के ओपर आर्टिकल है इस वह से मैं कहा रहा हूँ कि आज यहाँ पर हम डिसकस नहीं करेंगे बैसे मैंने बता दिया क्या डिसकस नहीं करेंगे हम लोगोंने बता बताई दिया आर्टिकल की है यहाँ पर situation है क्या ठीक है तो उसे को पर article है और सबसे बहुत यहाँ पर article का basic क्या इसके बारे में भी थोड़े बहुत बाते बता देता हूँ जिसके बारे में हम लोग पहले भी discuss कर चुक है कि जो हमारा यह है यह क्या बताती है proper rule of law हम लोग के पास है नहीं proper rule of law क्यों नही है क्योंकि आप situation देखो कि जब इन्हें custody में ले गया ठीक है custody में लेने के लिए पहला रिमांट ही हो दी रिमांट यहाँ पर judge ने पुलिस वाले को रिमांट दे दी ठीक है अब ध्यान से सुनना जो judge है judge ने पुलिस वाले को रिमांट दे दी कि हाँ ले लो custody में लेकिन judge इन दोनों को देखा तक नहीं सबसे वड़ी बधाप यह चीज देखो के judge ने इन दोनों को देखा तक नहीं दोनों को देख तो लहता your जो है हमारे विक्टिम से इनको बता जा रहा है को देख तो लेता ज़िज ने नों देखा भी नहीं और ऐसे ही बिना देखें यहाँ पर रिमांड पर ले लिया और यहाँ पर आपर इसे वह सकते हैं इसे वह से यहाँ पर कहा जा रहा है एक विदाउट प्रॉपर रूप सबसे पहले यह देखते हैं यह है क्या बात अब इंडिया और चाइना के डिसिंगेजमेट की बात चली आप देखोगे अब जो हमारी पी एले है पीपल लिबरेशन आरमी पीछे भी हट रही है और यहां पर तक पीछे चली गई है तो लेकिन उसके यहां पर आर्टिकल क्या आश हुआ यह काफी जादे बिगड़ गहीं सिच्वेशन और इन सब चीजों के देखो यह सारी चीजे जो पास्ट की सारी चीजे बता दी जो हम काफी दिन से डिसकुस करते बारे हैं लेकिन लास्ट में क्या निचोड़ है दो तीन लाइन का यहां पर निचोड़ है क्या कि जादे जो है conflicts दिखाई दे रहे हैं इधर से उधर से जो है वो conflicts बढ़ते वे ही दिखाई दे रहे हैं ठीक है उसको बाद next article हमारा यह है इसको हम दोनों को अब आपने वो पड़ा उसके बाद यहां पर यहां पर यह देखते हैं जो stand-off में यहां पर देखा गया है जो nuclear हम आपर कि कब जिम्हें कर सकते हैं कि चाइना तो चाहता ही है कि मैं एकडम क्या करूं एक पावर होस्पूरी उसके हाथ में हो जो है वो पूरे globally पूरे global को हाँ पर rule कर सके चाइना तो यहीं चाता है लेकिन ऐसा हो थोड़ना सकता है लेकिन अब जो यह ऑप चीज़े जो ए जिन्ता वाली बात है कि क्योंकि चाइना की कभी भी हम उस पर विश्वास नहीं कर सकते हैं सबसे बड़ी बात उस पर विश्वास नहीं कर सकते हैं कि यहाँ पर क्या step उठाने वाला क्या step ने उठाने वाला है क्योंकि वह कभी भी कुछ भी कर सकता है तो हम लोगों को भी ready रहना पड़ेगा तो उसी के ऊपर अर्टिकल है कि यहाँ पर जो है बता रहत कि यहाँ पर अगर आप इस एस इस इस डिपोर्ट के यहां पर एक रिपोर्ट है स्टॉ Communist International Peace Research Institute SIPRI, SIPRI के बारे में हमने पहले भी काफी बार डिसकस किया है आपको पता होगा ठीके, तो SIPRI इस रिपोर्ट ने क्या बताई है इसने बताया है कि देखा गया है जो चाइना ने अपना नुकलर आरजनल है ये काफी हद तक बढ़ाया है 2019 में 219 2020 में 320 आध तो उसको बढ़ाता जा रहा है तो उसके उपर आर्टिकल है अब यहाँ पर जो चैलेंची से इंडिया के लिए वो क्या क्या है कि जो इंडिया है वो काफी ज़ादे यहाँ पर उसको भी चिंता हो जाती है क्योंकि यहाँ पर ऐसा गर situation देखने को मिल जाती आगे भी तो यहाँ पर काफी ज़ादे problems face करने को मिलेंगी ठीक है उसके लिए जो है इंडिया इंडिया को काफी ज़ादे अपने पहले से steps उठाने के चलना पड़ेगा पहले से जो है अच्छी तरीके से ready हो जाना पड़ेगा ठीके और सबसे बड़ी बात यहाँ पर क्या बात हो रही है सबसे बड़ी बात तो यह हो रही है जो अकसाई चीन है यानि कि बस आपको यहाँ पर दखो के अकसाई चीन का एरिया है ठीके यहाँ पर जो अकसाई चीन का एरिया है ठीक है उससे काफी जादे closer है काफी जादे pass है जो चाइना का region है Xinjiang तो वहाँ पर ये लोग काम कर रहे हैं ठीक है वहाँ पर ही जो nuclear arsenal है उसको बढ़ा रहे हैं अब वहाँ पर बढ़ा रहे हैं तो आप लगा लो कि हाँ border पर ही जो है इंडिया को क्या करना है अपनी जो है चीजे जो है वो redouble कर देनी है ताकि जो है एक मजबूत और यहाँ पर अच्छी तरीके से हम लोग लड़ सकें इस तरीके से situation बनानी पड़ेंगी otherwise यहाँ पर काफी ज़दे problems face करने को मिल सकती है अगर ऐसा कुछ होता है तो ठीक है क्योंकि यहाँ पर मैंने जैसा की बताया क्योंकि हम बिल्कुल भी trust नहीं कर सकते चाहना के उपर क्योंकि ऐसी पहले भी situation देखने को मिल गई थी और अभी भी ऐसा कुछ situation देखने को मिल सकती है ठीक है तो उसके उपर article है यहांपर आपके लिए जो answer में जो लिखना है आपके लिए आपके लिए वैसा कोई इतनी important चीज़े नहीं है अभी कुछ जैसे कि और article लाएंगे तो आपके लिए कुछ और जाएंगे हम लोग deep जाके देखेंगे तो और important articles निकल गाएंगे, तो उनमें सो जो चीजे लिखने लायक होंगी, वो आपको बताई जाएंगे, अभी कोई चीजे यहां से लिखने लायक नहीं है, ठीके, कोई इतनी खास important नहीं है, बट आपको क्या होना चाहिए, एक idea होना चाहिए, कि हाँ आप वो अपनी nuclear जो है, nuclear को expand कर रहा है, तो यहां पर इंडिया को काफी जादे खत रहा है, ठीके, तो उसके लिए इंडिया को steps उठाने चाहिए, तो आपको बस खाली इतना idea रखना है, भी कोई इतनी खास important है नहीं, ठीके, तो हमने यह cover करें, तीन editorial, उसके बाद next editorial है हमारा यह, next editorial यह किस चीज क आया हुगा, हाला कि यहां पर पहले इसकी चीज के बारे में बात चल लए है, कि जो काने वेस्ट है, एक personality है, ठीके, तो यहां पर क्या है, कि मतलब अच्छी खासी personality है, rapper है, ठीके, rapper है, hip hop star है, और काफी जादे जाने मानी personality है, और जो fan following है, वो भी डेल कडोर से उपर की fan following है, तो आप समझ सकते हो, कि यहां पर famous personality होगी है, तो काने वेस्ट के ओपर है, कि यहां पर यह कह रहे है, कि मैं आप election में खड़ा हूँगा, जो आपको पता होगा, अमेरिका में election होने वाले है, नोवेंबर में, तो इनका एक tweet देखा गया है, tweet इनोंने करा है, कि अब मै election में खड़ा हूँगा इस बार, जो कि impossible लग रहा है, impossible का impossible लग क्या रहा है, impossible है, क्योंकि अगर अमेरिका का election की बात हो रही है, election है अमेरिका का, तो उसके लिए काफी जादे process चाहिए होगा, और कम से कम एक साल पहले अगर announcement होगा ना, कभी जाके बंदा वो election लड़ सकता है, और यह वैसे भी अकेले ही लड़ेंगे, independent कि कोई सी parties वगरा से लड़ेंगे ने, ठीक है, क्योंकि parties आप देखो कि तो चाइना में जो main दो ही party है, democratic और Republican, ठीक है, जो हमारे Donald Trump है, वो कौन सी party से बिलोंग करते है, Republican से, ठीक है, तो Democratic और Republican दो party है, लेकिन यहापर इन्हो ट्वीट आया कि, ट्वीट करा इन्होंने, क्या करा, कि अब की बार जो है, वो election लड़ेंगे, हलाकि इनके जो relation है, वो Donald Trump से भी अच्छे है, ठीक है, लेकिन Democratic Party से भी अच्छे है, Democratic Party की तरफ भी जुकाव इनका काफी जादा है, ठीक है, तो अभी इन्होंने पहले भी बत आया है कि हाँ, 2024 में तो election में खड़ा होंगा ही होंगा, ठीक है, अमेरिका की election में, लेकिन ये नहीं पता था कि 2020 में इस बार इनका ऐसा कुछ step देखने को मिलेगा, 2020 में नोंने कही दिया कि यहाँ पर, हाँ, इस बार में election जो है, अब खड़ा होंगा, इस बार election में, इसी कोई वैसी बात नहीं है, बहुत जादे हैं पर famous personality है, लेकिन अब यहाँ पर यही बात होगी कि ऐसा लग रहा है कि serious नहीं है इस बात को लेकर, ठीक है, इन्होंने ऐसी मज़ाब मज़ाग में tweet कर दिया होगा, लेकिन इस बात को लेकर यह serious नहीं है, तो उसके ओपर यह article है अगर detail में article आएगा तो उसके बार में discuss करेंगे, अभी फिलाल इतना ही article है, आपको इतना ही idea रखना है, ठीक है, next, चलते हैं आगे हम लोग, आगे आपको लोग यहाँ पर एक important चीज़ है, इसमें important बात करेंगे, हम 9-line की, अब जो यह article है न, South China Sea के उपर मैं आपको बिल में क्या conflict होई, कैसे कैसे आया, ठीक है, और फिर क्या क्या है, यहाँ पर impact हो सकता है, तो सारी चीज़े में South China Sea के बार में बता दूँगा, फिलाल जो अभी हाल, यहाँ पर article हमाली important है, वो हमारा 9-line, 9-line क्या है, चाइना का, तो 9-line यहाँ पर हम लोग countries है, वो कौन-कौन सी है, ठीक है, अब यहाँ पर 9-line कौन-कौन सी countries हैं, सबसे पहले Taiwan, उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो, Parasal Island, और इसके बाद यहाँ पर, Scarabork, Shoal, Philippines, उसके बाद, Spartley Island, और Vietnam, Malaysia, Brunei, यह हमारी 9-line है, ठीक है, तो उसके बाद यह article है कि South China Sea, South China Sea के जो 9-line है, इनके बीच म भी काफी जादे जड़ब चलती रहती है, काफी जादे जो है, डिस्प्यूट रहता है, आप यहाँ पर देखो कि जो यहाँ से यहाँ तक बताया है, नहीं article, यह article यहाँ से यहाँ तक, यह पूरा आपसीट के डिस्प्यूट है, इंडिया का कहीं पर involvement नहीं है, कहीं भी इंडिया काफी जादे जो है include रहता है South China Sea से, South China Sea में जादे तर involvement रहता है, जैसे कि यहाँ पर South China Sea carry करता है merchandise to and from India, ठीक है, merchandise जहाँ पर जो ships बगर है, जो trade बगर होता है, वो South China Sea से यहाँ सक आता है, जाता है, तो काफी जादे अच्छा role play करता है, यहाँ पर South China Sea इंडिया के लेकिन है क्या, बाकी country से इसकी तो बनती नहीं चाहिना की, काफी जादे डिस्प्यूट चलना है, इंडिया से भी डिस्प्यूट चलना है, तो इंडिया करना पड़ेगा, अच्छी तरीके से maintain करकर रखना पड़ेगा, साथी साथ अपनी जो comprehensive partnership है, जैसे कि इंडिया की, आप देखोंगे, जापान से, इंडोनेशिया, यूएस, वेतनाम, यह और जादे इंक्रीज होनी चाहिए, और जादे इंक्रीज हो सकती है, मलेशिया, फिलिपिन्स, थाइलेंड और सिंगापूर से भी, क्योंकि हाँ पर इंडिया जो है, उसका trade काफी जाद अच्छा है, काफी जाद involvement रहता है, South China Sea में, इंडिया का, ठीक है, तो next article हमारा, next article हमारा ये है, इथोपियाज, ब्लडी मेहम, अगाइस, यहाँ पर question आया था, कि हमारे thumbnail में, वो picture लगी होती है, side में, वो कौन सी लगी होती है, तो guys, वो picture जो हमारे cartoon picture निकल के आती है, daily तो नहीं आती है, जिस दिन आती है, वहाँ पर, जो cartoon picture है, वो आपको, वही चीज जो है, यह cartoon picture था, आती है, वो आपको लगी ही होती है, ठीकले है, तो यहाँ पर यहँ आर्टिकल में आपको अब बताने वाला हूँ, अच्छी तरीक cruise से समझे है, इथोपिया में, जो ओरोमस जगे है, ओरोमस ठीक है, ओरोमस मत समझना, ओरोमस जगे है, ठीक है, वहाँ पर एक personality है, का जानीवानी काफी जानीवानी परसनलिटी है जिनका नाम है हकालू हुंदेशा हचालू हुंदेशा कहोगे हचालू हुंदेशा यहां पर एक परसनलिटी है काफी इंपोर्टन परसनलिटी है साथ यह भी सिंगर थे ठीक है यह काफी जादे अच्छी मतलब इतना जादे अच तो यह आप इनको क्या कर दिया है इनको गोली मार दी गई है ठीक है इनको गोली लग गई है 29 जून को 29 जून को गोली लग गई है तो आप यहाँ पर situation क्या बन रही है situation यह बन रही है कि जो हमार protest है वो जैसा चल रहाता है वैसा protest काफी जादे protest चलता है और starting से ही यहाँ पर Ethiopia में protest चल रहा है Ethiopia protest किस चीज़ को लेकर चल रहा है वो हमीं discuss करते हैं चलो map के थूँ देखेंगे हम सारी चीज़े ठीक है map के थूँ अब आपको discuss करवा हूँ है सारी चीज़े आपको जो है पहले इसमें यह है Erythria भी यहाँ पर इसमें add था ठीक है Erythria भी हाँ पर add था लेकिन अब यहाँ पर इसको separate कर दिया गया है separate जगह दे दी गया है जब से यहाँ पर ABMAD आये हैं ABMAD जो President है समय इथोपिया के ठीक है और एक बात और भी यादोगी Nobel Prize winner है ABMAD ठीक है अब Nobel Prize winner भी है दो इनों लग क्या है ABMAD ने जो जब से आये हैं इनने Nobel Peace Prize इसलिए तो मिला है Peace Prize क्यों मिला है क्योंकि इनोंने शांती बनाई रखी लेकिन शांती है नहीं अभी भी बिल्कुल भी ठीक है situation जो है वैसी की वैसी है लेकिन जो यहाँ पर यह पहले एक था यूथोपिया और एडिते एरिया लेकिन इनोंने क्या करा इससे separate कर दिया यहाँ पर क्योंकि काफी जादे conflict चलता था इसको अपनी जगह देती कि हाँ तुम अपने अलग शहर बनाके रहो ठीक है अब यहाँ पर African countries की बात क्या है यहाँ पर जो सारी मतलब एफरीका में जो यहाँ पर जितनी पी countries है सबकी यही situation है कि क्या करना अपनी अपनी जगह लेना सब चाहते हैं कि हमारा एक region हो हमारा एक region हो आप देख सकते हो यहाँ पर Somalia आप देख सकते हो सब चाहते हैं कि हमारा अपना अपना रीजन हो तो ऐसा ही यहाँ पर Oromia उस भी चाहता है बाकी जितने भी areas हैं बाकी countries कहा रहा हूँ बाकी जितने parts हैं जितने regions हैं वो सब चाहते हैं कि हम अपना अपना part हो ठीक है ऐसा काफी हद तक देखते भी आया है क्योंकि लोग अपना अपना parts मांगते हैं आप देखोगे यहाँ पर यह है Oromia और यहाँ पर यहाँ देखोगे आप Edis, Abama यहाँ पर यह जगह है तो यहाँ से कुछ दूर 100 किलोमेटर दूर करीब वो जो हमारे हचालू हुंदेस हैं यह रहते थे ठीक है यहाँ पर यहाँ पर डिस्प्यूट देखोगे तो एक तो डिस्प्यूट चलता है इस बॉर्डर से लेकर इस बॉर्डर से लेकर सोमालिया और ओरोमिया के बीच में औरोमस के बीच में दोनों के बीच में ठीक है हमारी representative ज्यादा होना चीह है तो हमारी representative क्यों नहीं करते हो ठीक है तो आप देखोगे जो सबसे पहली बात जो हमारा क्या होता है president और prime minister जो चूज करके आता है वो कुछ country से आता है जैसे कि हमारा ओरोमिया हो गया अमहारा हो गया साथ हमारा यहाँ पर यह वो गया ठीक है यह एरिया हो गया Southern Nation Nationalist and Peoples यहाँ पर यहाँ से चूज कर जाते हैं तो इस बार क्या हुआ है जो औरोमिया से ही चूज हो के आए है जो ABMA वो भी औरोमिया के ही है ठीक है अब तो यह बिलॉंग करते हैं औरोमिया से यह जो डिस्प्य गोली लग गई यह तो उसके अपर यह article है कि गोली किसमें मारी है उसके बारे में हांपर चीजें बता ही जाएंगी ठीक है और ये क्या देखा जाएगा जो हमारे एबी एबी एहमद है इसा में ठीक है एबी एहमद है वो क्या देख रहे हैं यहाँ पर he must expeditionally bring to justice those behind the tragic shooting of हचालू ठीक है किसी जिसने भी shoot किया है हचालू को वो देखा जाएगा कि यहाँ पर कौन था और justice करा जाएगा ठीक है उसके बाद next हमारा last जो है काड़ून पिचर है काड़ून पिचर आप देख सकते हो portfolio उसको लेकर MP यहाँ पर यह दो कैसे लड़ रहे हैं यार सब के सब तो अब यहाँ पर हमने काफी सारी चिसे डिसकस की है इथोपिया के बारे में पड़ा इथोपिया का मैप देखा उसके बाद हम लोगों ने इंडिया चाना की काफी सारी बाते करीं और काफी हतको अब अमने सारी में सारी कर लीए ही है इसवे से यहाँ पर सारे नोट्स जो है